हेलो फ्रेंड्स, मेंसेस से रिलेटेड इतनी सारी क्वेरीज हैं कि हमें लगता है कि कोई हर चीज़ आजकल मेंसेस से रिलेटेड ही हो गई है, क्योंकि बहुत सारे मिथ्स हैं, बहुत सारे फैक्ट्स हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। तो मैं डॉक्टर सुशीला सैनी इस वीडियो में आपके मेंसेस से रिलेटेड कुछ मेंटल हेल्थ के इश्यूज़ भी हमें नोट हुए हैं, उन्हीं को आज डिस्कस करने जा रही हूँ। क्योंकि जैसे ही मेंसेस शुरू होता है तो शुरू होने के साथ एक नई चीज़ डिस्कशन में आ जाती है कि आखिर मेंसेस क्यों होते हैं, कैसे होते हैं, क्या होते हैं, कैसे इनको मैनेज किया जाए, क्या यूज़ किया जाए, क्या यूज़ नहीं किया जाए, क्या खाया जाए, क्या नहीं खाया जाए, कौन सी एक्सरसाइज की जाए। तो इतना सारा बर्डन एक साथ आते ही लगता है कि हाय रे क्या प्रॉब्लम मेरे सर पर आ गई है और अब मैं इसको कैसे मैनेज करूँ। तो कई लोग इसको डील नहीं कर पाते और एक एक नया स्ट्रेस का पॉइंट बन जाता है या नया स्ट्रेस का कॉज बन जाता है और एक हेल्थ इशू भी बन जाता है। तो periods एक नॉर्मल चीज़ है, उसको कोई हेल्थ इशू ना बनाए, एक हेल्दी लाइफ का हिस्सा है। तो इसके लिए किसी भी प्रकार का स्ट्रेस ना लें कि मुझे periods आ रहे हैं तो अब इसका मुझे स्ट्रेस है और उसके लिए आपकी नॉर्मल लाइफ अफेक्ट नहीं होनी चाहिए। बट यदि periods को लेकर आपकी सोच के कारण या आपके स्ट्रेस के कारण आपकी नॉर्मल लाइफ अफेक्ट हो रही है, दैट मीन्स कि आपने periods को एक मेंटल हेल्थ इशू बना लिया है। तो हमारा उद्देश्य इस वीडियो में डिस्कशन का यही है कि periods एक नॉर्मल है, एब्सोल्युटली नॉर्मल चीज़ है। ज़्यादा कम आ सकते हैं, बिल्कुल फिक्स टाइम पर नहीं आएंगे, कम आ सकते हैं, जल्दी आ सकते हैं, लेट आ सकते हैं, लेकिन ये सब होते रहेंगे। इसके लिए अपने दिमाग पर किसी प्रकार का बर्डन ना फील करें। Feel free and feel free to discuss others. यदि आपके फैमिली फ्रेंड्स आपका डिस्कशन में आपका साथ नहीं दे पा रहे हैं, आपके सवालों के जवाब नहीं दे पा रहे हैं, तो आपको you should go to a doctor, consultant and discuss your problem, क्योंकि हर समस्या का समाधान है, बट हमें बात करने की और डिस्कस करने की ज़रूरत है। क्योंकि डॉक्टर के पास जब तक आप नहीं पहुंचेंगे तो डॉक्टर को नहीं पता कि आपको क्या प्रॉब्लम है। और जब भी आप डॉक्टर के पास पहुंचती हैं तो आप खुलकर अपना इशू बताइए, समझाइए, ताकि डॉक्टर आपको उसका प्रॉपर इलाज दे सके। अब सबसे इम्पॉर्टेंट बात होती है कि जैसे ही पीरियड शुरू होते हैं तो माएँ अपने बच्चों को समझाती हैं, लेकिन हो सकता है कि वो पूरे सवालों का जवाब नहीं दे पाए, क्योंकि बच्चों के दिमाग में बहुत सारे सवाल होते हैं कि क्यों मुझको पीरियड शुरू हुए हैं, इनको मुझे कैसे मैनेज करना है, क्यों मुझे इसमें दर्द हो रहा है। तो हमने बहुत सारे वीडियोस भी बनाए हैं जिसमें मिथ्स के बारे में जवाब दिया गया है कि क्या मिथ है, क्या फैक्ट है, क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, कौन सी एक्सरसाइज आप कर सकते हैं, कौन-कौन से प्रोडक्ट आप मेंसेस के टाइम पर यूज़ कर सकते हैं, कैसे उनको मैनेज किया जाए, कैसे मेंस्ट्रुअल हाइजीन को मैनेज किया जाए। जब आप इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे तो आपको काफ़ी सारे वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे, जिनसे कि आप एक-एक चीज़ को सुन सकते हैं, समझ सकते हैं कि मेंसेस क्यों आते हैं, क्यों पेन होता है, कौन सी डाइट लेनी चाहिए, कौन सी एक्सरसाइज करनी चाहिए और इन कैसे मेंस्ट्रुअल हाइजीन मैनेज की जाए। तो अगर आपके सारे सवालों के जवाब क्लियर हो जाते हैं तो मैं समझती हूँ कि आपकी काफ़ी सारा स्ट्रेस तो कम हो जाएगा।
अब अगला सवाल आता है कि आखिर फिर भी आपको बार बार ऐसा हो रहा है तो क्या कोई मेडिसिन लेनी पड़ सकती है? डेफिनेटली मेडिसिन से हर चीज़ का इलाज है, लेकिन डॉक्टर के पास जाने के बाद ही संभव है। इसी तरीके से जब periods लड़कियों के शुरू होते हैं, यानी कि न्यू टीनेजर्स होती हैं, तो उनको भी कई कई सारे सवाल होते हैं और कई सारे क्वेश्चंस के कारण वो इस चीज़ का स्ट्रेस ले लेती है और कई बार उनकी मम्मियों की रोक टोक काफ़ी ज़्यादा होती है कि आप खेलने मत जाइए, आप इस तरीके से कपड़े मत पहनिए या आप इसे एक्सरसाइज मत कीजिए। ऐसे बहुत सारे कई रेस्ट्रिक्शंस लगा देते हैं कई घरों में, जैसे जो टैबूज़ हैं जो कि मेंसेस से रिलेटेड हैं, जो आज भी कई घरों में फॉलो किए जा रहे हैं कि आप खाना किचन में नहीं जा सकते, आप मटके के हाथ नहीं लगा सकते या आप अचार नहीं निकाल सकते। तो ऐसे बहुत सारे टैबूज़ हैं जिसके कारण लड़की को लगता है कि, कि क्या बर्डन आ गया है, क्या स्ट्रेस आ गया है, ये ऐसा क्या हो गया है कि जो मैं इस तरीके से मुझसे बिहेव किया जा रहा है। क्योंकि पुराने ज़माने में तो बहुत ज़्यादा इसका टैबू था, बहुत आगे हम प्रोग्रेस कर चुके हैं, बट फिर भी कई घरों में आज भी इस तरीके के टैबूज़ देखने को मिलते हैं। तो मेरी उन सभी मम्मियों से एक ही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इन टैबूज़ को फॉलो ना कीजिए, अपनी लड़कियों को जीने की आज़ादी दीजिए और उनका इस टाइम पर सपोर्ट कीजिए। और यदि लड़कियों के, आपके टीनेजर्स के सवाल ऐसे हैं कि आप उनके जवाब नहीं दे पा रहे हैं, तो डेफिनेटली एक बार आप उनकी गायनिकोलॉजिस्ट से मीटिंग ज़रूर करवाइए, कंसल्टेशन सेशन ज़रूर लीजिए, ताकि डॉक्टर उनके सवालों के प्रॉपर जवाब दे सके। क्योंकि जो स्पेशलिस्ट एक्सपर्ट जो जवाब दे सकता है वो एक लेमैन नहीं दे सकता है। और जब आजकल के टीनेजर्स इतने इंटेलिजेंट हैं कि यदि उन्हें अगर प्रॉपर सटीक जवाब मिलता है तो definitely they can happy with their any problems and they can actually handle the problems better than us. क्योंकि वो आजकल के टीनेजर्स बहुत ज़्यादा ओपन हैं, बहुत ज़्यादा समझदार हैं और सोशल मीडिया से उनको बहुत ज़्यादा जानकारी है। लेकिन अपने बच्चों को सोशल मीडिया के बहकावे में ना आने दें, उनके कोई गलत जानकारी से वो गलत कोई फैसले ना लें। इसलिए डॉक्टर के पास ले जाकर उन्हें प्रॉपर ओपिनियन दिलवाइए, प्रॉपर डिस्कशन करवाइए, प्रॉपर कंसल्टेशन दिलवाइए, जिससे कि उनके सारी क्वेरीज का सल्यूशन हो सके और समाज में एजुकेशन को बढ़ावा मिल सके, ना कि टैबूज़ को। और मेंटल हेल्थ की टेक केयर बनी रहे, क्योंकि अगर मेंसेस शुरू हुए हैं तो ये अभी लंबे चलेंगे, तो पिक्चर अभी शुरू हुई है मेरे दोस्त।